Arshad nadeem को babar azam ने twitter पे कॉन्ग्रेचुलेट किया तो हो गए बुरी तरीके से Trolled. दरअसल Paris Olympics चल रहा है जिसमें arshad nadeem जो कि pakistan के एथलीट हैं, उन्होंने gold medal जीता है javelinthrow event में। neerajchopra को हराया उन्होंने। neerajchopra जो कि इंडियन एथलीट हैं और गोल्डन बॉय के नाम से उन्हें जाना जाता है, उन्हें सिल्वर मेडल मिला है। arshad nadeem को gold medal मिला है, जिससे pakistan में काफ़ी ज़्यादा खुशी की लहर है। सारे क्रिकेटर्स ने ट्वीट करके बधाई दी है arshad nadeem को, जिसमें से babar Azam भी एक हैं। लेकिन जब babar Azam ने ऐसा किया तो उन्हें बुरी तरीके से Troll किया गया। चलिए एक बार नजरें डालते हैं babar Azam के ट्वीट पर। After thirty long years the gold is back in Pakistan. Huge congratulations to Arshad Nadeem for this incredible achievement. You have made the entire nation proud. जब babar Azam ने arshad nadeem को कॉन्ग्रेचुलेट किया तो लोगों ने babar Azam को ही social media पर आड़े हाथों ले लिया। उनसे उनकी करियर के बारे में सवाल करने लगे, उनके अचीवमेंट्स के बारे में सवाल करने लगे। कुछ social media users ने लिखा कि arshad nadeem ने तो अपना काम कर दिया, इतनी गरीबी में उन्हें कोई भी तैयारी नहीं मिली, कई कई दिन तक ऐसा होता था उन्हें पूरी तरीके से खाना भी नहीं मिल पाता था, लेकिन फिर भी वो देश के लिए गोल्ड लेकर आए। babar Azam, आपने कौन सा अपनी टीम को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचाया या फिर ओडीआई वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचाया? आप तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फाइनल क्या सुपर एट में भी जगह नहीं बना पाए। ऊपर से फिर pakistan के कप्तान होने के नाते भी उन्हें Troll किया गया। कुछ यूजर्स ने ये भी लिखा कि babar Azam जो हैं वो कैप्टेंसी भी अच्छी नहीं करते हैं। कुछ यूजर्स ने ये भी लिखा कि babar Azam के जो रन हैं वो जिम्बाब्वे और नेपाल जैसी छोटी टीमों के खिलाफ आते हैं, इंग्लैंड, साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया के सामने babar Azam फ्लॉप होते हुए नजर आते हैं। आपको बता दें कि Pakistan cricket team का जो प्रदर्शन है वो कुछ सालों से अच्छा नहीं चल रहा है, खासकर एशिया कप 2023 से pakistan बहुत अच्छी चल रही थी, ओडीआई में नंबर वन बनी थी, टी ट्वेंटी I में नंबर वन बनी थी, लेकिन जब से भारत और pakistan का मुकाबला हुआ था श्रीलंका में एशिया कप में, और वहाँ पे विराट कोहली ने हंड्रेड लगाई थी, के एल राहुल ने हंड्रेड लगाई थी और pakistan को बुरी तरीके से हारना पड़ा था। वहाँ पे नसीम शाह भी उसी मुकाबले में इंजर्ड हो गए थे, जिस वजह से ओडीआई वर्ल्ड कप से वो रूल्ड आउट हो गए थे। ये सारी चीज़ें यूजर्स जो थे वो babar Azam को याद दिलाने लगे और तब से Pakistan cricket team का जो रिदम था एशिया कप से ही बिगड़ा है और तब से Pakistan cricket team अपने पुराने फॉर्म में वापस ही नहीं आ पाई है। ODI world cup, T twenty world cup, WTC में तो कभी वो पहुंचते ही नहीं है, टेस्ट में तो बहुत बुरा हाल है Pakistan cricket team का। अब आगे फ्यूचर में देखना होगा कि Pakistan cricket team किस तरीके से प्रदर्शन करती है babar Azam के नेतृत्व में। बाकी आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन कमेंट करके मैं ज़रूर बताएं और साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।